ओम सिरी गनीशाय नमदूस्तू एश्क्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्जिक स्वागत है दोस्तू आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 29 अगस्त गुरुवार के रासी फल के बारे में कि इह दिन कुंब राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा विजिनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर ने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नीनी वीडियो पहुंस सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा कुम्ब राशी वालों के लिए गुरुवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आप के लिए आज पॉजेटिव रहने वाला है दोस्तो यदि आप वैवसाय करते हैं या यदि आप नौकरी करते हैं तो निवेश के लिए भी आज आप अवसर ढून सकते हैं यह आपके आर्थिक निवेश के लिए अच्छा हो सकता है जिससे आपको आर्थिक लाब प्राप्त होने के अच्छे अफसर प्राप्त हो सकते हैं आज आपका भाग्य भी अच्छा साथ देगा तथा कामकाज के छेत्र में आपको अच्छी सफलता आज प्राप्त हो सकती है जैंदोस्तो चल अचल संपत्ती के दरश्टी से भी निवेस करना आपके लिए आज बहुती अच्छा हो सकता है इसलिए समय और परस्तिती को देखते हुए निवेस का भी आज अवसर तलासें तथा निवेस करें जिससे आपको क्यामिया भी अच्छी प्राप्त हो और कैसे किसी यात्रा या ऐसी कतिविदी में जो आपके उदेश्टे का इस्पस्ट अर्थ दें उन विचारों को लोगों को बताएं जो आपके दिमाग में हैं और इसके लिए जरूर रिशर्च करें अपने आसपास के लोगों से मिलें और अपने वरिष्ट को प्रबावित क करने के लिए सब्दों की अपनी निपुणता का प्रियोग करें अपने केरियर को बढ़ाने और कुछ पैसेवर योजना या रणनीतियां बनाने के लिए यह एक शांदार समय हैं आपके साथ ही और सेयोगी अभी आपकी अच्छी सलाहों को पहचानेंगे दोस्तों रचनात् अपने घर को खोबसूरत बना सकते हैं अपनी कार चमता से दूसरों को आज आप प्रभावित करेंगे कार चेत्र में तरक्की के योग हैं आस्मिक धनलाब भी आज आपको हो सकता है दोस्तों बात कर लेते हैं जापके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तों घरेलू स सदस्यों पर भरोसा करें किसी अन्य व्यक्ति पर भरोसा ना करें अनावशक परिसानिया उत्पन हो सकती हैं साथिसाथ परिवारिक इस्तितियां तनावपूर्ण हो सकती हैं जिसकी वज़े से घर में बिखराव का माहूल हो सकता है इसलिए घर परिवार में आपसी समंजस बनाए रखने का प्रत्न करें तथा एक दूसरे पर भरुसा करते हुए किसी भी कार्रे को करें अपनी जिम्मेदारियों को निभाने का पूर्ण प्रियास करते हुए माता पिता से सम्मंद मधूर बनाए रखने का प्रियास करें ऐसे व्यक्ति के पास जाएं जिसे जरूत हैं जैसे आपके भाई बेहन माता पिता या पडोसी उन्हें सांती प्रदान करें यह समय सांसारिक और वहवारिक मामलों पर ध्यान केंद्रित करने का नहीं बलकि अपने दरश्टिकोन को बदलने और नए विचारों को सोचने का है बहुत से लोग आपसे कई मांगे रख सकते हैं इससे आपका अधिकतर समय मल्टी टास्किंग में व्यत्तित होगा बस वही करते रहें जो आप कर रहे हैं और आपको जरूरी सफलता मिलेगी एक नुकसान या दुखद जो अभी सायद आपके परिवार को प्रबावित कर र अधिकता रहेगी नकारातमक विचारों से दूर रहें और अधिकारियों से वाद विवाद करने से बचें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आपकी लव लाइफ के शिरेनी वाली हैं दोस्तों आपको अपने प्रेम जीवन में आज समल कर चलना नकारातमक रूप से आ सकता है आपकी प्रेम पाने की भी आज मुराद पूरी होगी और ऐसे व्यक्ति आपके जीवन में आएगा जो आपको एक प्रेतम के रूप में प्यार देगा और एक दोस्त के रूप में आपका साथ देगा दोस्तों आज का दिन आपके प्रेम कैसा रहने वाला है दोस्तों आज वैविशाई के गतिविदियां सफल होंगी और कारोबार में धनलाव के इस्तिती रहेगी प्रॉपर्टी और सेयर भजार में निवेश करना अनलाबदायक रहेगा अनावाशक खर्च की भी अधिता रहेगी जिस पर आपको कंट्रोल करना पड़ेगा साती सात नौकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन अच्छा रहेगा विध्यार्तियों के लिए भी दिन आज का मिला जुला रहने वाला है दोस्तों आज आपके लिए वैपार से संबंदित किसी यात्रा पर जाने के भी योग बनेंगे तोट का चैर मकान का शुक मिल सकता है आपकी आमंदनी में अच्छी खासी व्रद्धी आपको आने वाले समय में देखने को मिल सकती है दोस्तों समय आज का आपके केलियर केरे काफी अनुकूल होगा और आपको सरकारी छित्र में काफी फायदा होगा आपको अपने कामों के लिए श्व अनावस्षक खर्चों की भी अधिकता रहेगी शावधन रहें दोस्तो बात कर लेते हैं जा आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपको किसी तरह के स्वास्त से संबंदित गंभीर समस्याओं का सामना करना पर सकता है इसलिए किसी भी तरह की स्वास्त संबंदित समस्य उत्पन होने पर समय से उपचार कराना बेहद आवशक है जिस से समय रहते किसी भी तरह की अनहुनी को रोका जा सके शावधान रहें इसलिए दोस्तों आप अपने खान पान पर विशेश रूप से ध्यान दें साथ इसाथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए कि आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश रुपाय क्या हैं दोस्तो आज आप इसनान आदिसे निर्वत्र होने के बाद भगवान श्री हरी विष्णु जी का इसमरन करते हुए किसी बुजुर्ग ब्रहमन को भोजन अवश्य कराएं और अपनी श्रद्धानुसार कुछ दान दक्षणा भी अवश्य करें और अपनी मनीमन मनो काम नहीं मांगें या दोस्तो ऐसा करने से भगवान श्री हरी विष्णु जी बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कश्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परेशाने चल लगी हैं समस्त परेशानियों कंत करेंगे और आपकी समस्त मनो कामने जल्द ही पून होंगी और आपके समस्त परेशानियों के अश्रवाद से बनते चले जाएंगे दोस्तो बगवान श्री हरी विष्णु जी का अश्रवाद आपको प्राप्त हो सच्ची दिल से कमेंट्स बोक्स में जैस श्री हरी विष्णु अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद